Hello traders, welcome to my channel. My name is Abhay Patil, back with the new learning video. और यहाँ पर हम सबसे एक इम्पोर्टेंट मुद्दे पे बात करने वाले हैं, which is best time frame. तो लोग जो है बहुत you know अपनी टाइम फ्रेम को दूसरों पे थोपने की कोशिश करते हैं। लाइक मैं पाँच मिनट ट्रेडर हूँ, आप एक मिनट पे कैसे कर सकते हो, या फिर पंद्रह मिनट वाला बोलते हैं पंद्रह मिनट वाला ट्रेडर वो पाँच मिनट अच्छा नहीं है, एक मिनट तो कभी सोचेगा ही नहीं। वहाँ पे चार घंटे वाले ट्रेडर्स भी होते हैं जो बोलते हैं कि यार ये स्मॉल टाइम फ्रेम वाले कभी पैसा नहीं कमाते। कोई होता है डेली टाइम फ्रेम पे ट्रेड करने वाला, कोई मंथली टाइम फ्रेम देख के डेली पे ऑर्डर प्लेस करने वाला होता है। तो क्या होता है, मैं एक चीज़ बताता हूँ, इस पर हम अगेन हमारा most favourite word psychology discuss करेंगे क्या होता है। अभी मैं being a one minute trader, मैं कभी किसी को फोर्स नहीं करता कि वन मिनट पे ट्रेड करो। आप मेरे पास्ट सिमिलर टॉपिक पे वीडियो बनाए, वहाँ पे देखो मैंने एक वर्ड यूज़ किया है, मल्टीपल टाइम फ्रेम एनालिसिस। यानी आप एनालिसिस अलग अलग टाइम फ्रेम पे ले सकते हो, बट ट्रेड किस पे प्लेस करना है देखना कैसे बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्रूशियल होता है। अब कुछ ये बहुत कन्फ्यूजन है इसमें, बहुत केओस है, कौन सा टाइम फ्रेम क्या करूँ, किस पे ट्रेड लूँ। पंद्रह मिनट एक मिनट पे ट्रेड ले रहे हो तो कोई पंद्रह की मिनट की लेवल आ रही है, पंद्रह पे ले रहे हो तो कोई एक मिनट का सपोर्ट रेजिस्टेंस बहुत नीचे। तो ये सब सिंप्लीफाई करने वाला हूँ मैं आपके लिए इस वीडियो में। देखो टाइम फ्रेम का जो इम्पोर्टेंस होता है ना, वो होता है ट्रेड के लिए आप उसे होल्ड करने वाले हो। तो it's all about trading period. So for example, अगर मैं इन्वेस्टिंग करने वाला हूँ, ठीक है, इन्वेस्टिंग करने वाला हूँ बेस्ड ऑन टेक्निकल एनालिसिस, क्या मैं इन्वेस्टिंग वन मिनट पे कर सकता हूँ? बिल्कुल नहीं। वन मिनट पे इन्वेस्टिंग कैसे सोच सकता हूँ? उसके लिए मुझे मंथली डेली टाइम फ्रेम पे जाना पड़ेगा, एक व्यू, दूर से व्यू देखना पड़ेगा कि क्या है, क्योंकि उसका मुझे होल्डिंग जो टाइम पीरियड है इन्वेस्टिंग का, मुझे एक साल से ज़्यादा करना है। तो ऑब्वियसली ये एक मिनट हटा के मैं एक मंथ या एक डे पे शिफ्ट हो जाऊंगा, राइट, क्योंकि मेरा व्यू लंबा है। अगर मुझे you know उस ट्रेड को uh, थोड़ा ज़्यादा होल्ड करना है, दो तीन दिन के लिए होल्ड करना है, तो मैं पंद्रह मिनट पे जाऊंगा, because पंद्रह, अभी इसका मैं क्यों रीज़न भी बताता हूँ, मैं पंद्रह मिनट पे जाऊंगा। लेकिन अगर मुझे इंट्राडे करना है तो मैं पाँच मिनट, एक मिनट इन टाइम फ्रेम्स को प्रेफर करूँगा। अब यहाँ पर जो है आ, मेरा क्या स्टाइल है, फिफ्टीन पे लेवल्स बनाओ, because fifteen वाले क्रूशियल लेवल्स होते हैं, बड़े मूव्स देते हैं, और उसको फिर वन मिनट पे लेवल्स, अगर फिफ्टीन मिनट के लेवल पे वन मिनट का कोई कैंडल आता है तो वो बहुत अच्छा मूव करता है, वरना मैं वन मिनट के लेवल्स पे ट्रेड करता हूँ फॉर स्मॉल ट्रेड्स थर्टी फोर्टी पॉइंट्स। क्यों? क्योंकि मुझे उसमें अपना ट्रेडिंग पीरियड छोटा रखना है। मैं सब एक्सप्लेन करता हूँ, ये चीज़ नहीं समझा थोड़ा पीछे जाओ फिर से सुनो, ठीक है, वरना बोलोगे सर आप रिपीट करो, नहीं, थोड़ा पीछे जाओ फिर से सुनो। अब मैं क्या करता हूँ, ये यहाँ पर एक बॉक्स बना, ठीक है। अब ये समझो ये बॉक्स है आपका मोबाइल का बॉक्स या आपका टाइम फ्रेम, ठीक है, ये टाइम फ्रेम आपका होल्डिंग, आज इंट्राडे है ना तो इंट्राडे का ही बॉक्स बनाते हैं। तो अब मान लेते हैं हम यहाँ इस बॉक्स में डेली पर जा रहे हैं, ठीक है। तो अब मैं क्या करता हूँ, डेली पे एनालाइज कर रहा हूँ, ठीक है, डेली पे सपोर्ट बनाता हूँ, एक काम करते हैं डेली पे सपोर्ट करता हूँ और रेजिस्टेंस सब डेली के लेवल्स बनाता हूँ और मैं इस बेसिस पे इस टाइम फ्रेम का लॉन्ग शॉर्ट टूल लगाता हूँ, ठीक है। लॉन्ग शॉर्ट टूल लगाते ना सब क्लियर हो जाता है, इस टाइम फ्रेम का लॉन्ग शॉर्ट टूल। तो अब देखो क्या मेरा डेली टाइम फ्रेम पे एनालाइज करना गलत है? नहीं है, क्यों? क्योंकि मेरा व्यू बड़ा है। अब सेम बॉक्स अगर इस स्क्रीन का, रुको ये बॉक्स बना के फ़ायदा नहीं, अपन इस लाइन वाला बॉक्स बना, ये वाला जो हिलेगा नहीं, ये इतना ही बॉक्स है। अब ये बॉक्स में देखो मैं डेली टाइम फ्रेम पे देख रहा हूँ, कैंडल्स उतने ही है जो जितने इस बॉक्स में बैठ रहे, मेरा व्यू बड़ा है। यहाँ पे मेरा सिक्स परसेंट का टारगेट है, but no doubt stop loss भी बड़ा है, सिक्सटी सिक्स पॉइंट्स का स्टॉप लॉस है। होल्डिंग पीरियड देखो यहाँ पे मेरा पूरा मार्च मंथ चला जाएगा, इस बॉक्स में पूरा मार्च मंथ बैठ रहा है। अगर मेरा व्यू इतना बड़ा है, मेरा होल्डिंग मेरा करना है मुझे इतने दिनों तक, तो मैं डेली यूज़ करूँगा। अब मैं सिमिलर इसी बॉक्स को ऐसा ही रखेंगे और पंद्रह मिनट शिफ्ट करेंगे। अब मैं क्या करता हूँ, पंद्रह मिनट में देखो क्या बैठ रहा है, पंद्रह मिनट में कितने दिन बैठ रहे, एक दो तीन चार, चार दिन बैठ रहे। अब मैं सेम बॉक्स में लॉन्ग शॉर्ट टूल लगाता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे मेरा टारगेट देखो कितने दिनों के लिए जा रहा है। अब यहाँ पे नो डाउट सिक्सटी सिक्स रुपीज़ का स्टॉप लॉस था, सिक्सटी सिक्स पॉइंट्स का, अब यहाँ पे फोर्टी पॉइंट्स का लग रहा है। एंड टारगेट भी जो है रिड्यूस हो गए, सिक्स परसेंट का टारगेट था, यहाँ थ्री परसेंट आ गया और यहाँ पे स्टॉप लॉस भी रिड्यूस हुआ क्योंकि ड्यूरेशन छोटा हो गया। अब इसी बॉक्स में, ठीक है, बॉक्स को हमने हिलाया नहीं, इसी बॉक्स में तीन दिन बैठ रहे, तो अगर मेरा होल्डिंग पीरियड तीन दिन का है, बड़ा है, तो मैं पंद्रह मिनट पे शिफ्ट होऊंगा। अगर मैं इसी बॉक्स में इंट्राडे करूंगा तो सेंस नहीं बनता क्योंकि इस बॉक्स में तीन दिन बैठ रहे, तो मुझे व्यू जो है मेरा बड़ा व्यू है, तो मुझे तीन दिन का ट्रेड प्लान करना पड़ेगा, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, इसे पाँच मिनट पे जाके देखता हूँ कितने दिन बैठ रहे, ठीक है, इसी बॉक्स को, ठीक है, चार्ट रीसेट पे रखेंगे। अब देखो यहाँ पे इंट्राडे लेवल बन रही है, ठीक है, एक दिन बैठ रहा है इसमें बस पूरा एक दिन। तो मैं यहाँ पे अगर मुझे वो ट्रेड सुबह से लेके क्लोजिंग तक होल्ड करना है तो मैं पाँच मिनट प्रेफर करूँगा। अगर मुझे ट्रेड जो है सुबह प्लेस करना है ऑर्डर, और जो भी इस बॉक्स के अंदर जो रीसेट करता हूँ अगेन, ठीक है, रीसेट है, तो इस बॉक्स के अंदर जितने बैठ रहा है उतना मैं लेवल्स लगाता हूँ। अब देखो यहाँ पे टारगेट और रिड्यूस हो चुका है, और इसी हिसाब से टारगेट मुझे सिर्फ वन परसेंट मिल रहा है। स्टॉप लॉस मेरा अगेन ज़्यादा फर्क, चलो स्टॉप लॉस भी रिड्यूस हो चुका है, टारगेट रिड्यूस हो गया, होल्डिंग पीरियड रिड्यूस हो गया। अब सबसे मेन डिबेट फाइव मिनट इंट्राडे के लिए आ जाता है। बट एक प्रॉब्लम देख रहे हो, पूरा दिन होल्ड करने में एक ऑप्शन बायर को कितना थीटा देना पड़ता है, कैन यू इमेजिन। और हमें पता है eighty percent of time market sideways होता है, Right, 80% of time market sideways होता है। अगर आप देखोगे इस टारगेट का 80% जो है मार्केट ने 90% यहीं पे दिया था, लेकिन पूरा दिन आपको बेफालतू होल्ड करना पड़ा जहाँ पे मार्केट साइडवेज चला गया और आपको थीटा डीके देना पड़ा, बेफालतू का यहाँ पे पैसा देना पड़ा। ऑप्शन बायर के पर्सपेक्टिव से, ऑप्शन सेलर को कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये चलेगा ऑप्शन सेलर को। फ्यूचर्स बाय करने वाले को अगेन टाइम वेस्ट है, जहाँ पे उसको 2 घंटे में ट्रेड मिलने वाला है, 2 घंटे का प्रॉफिट होने वाला है, उसको पूरा दिन होल्ड करना पड़ रहा है, तो अगेन उसके लिए भी थीटा डीके उसको देना पड़ रहा है, ठीक है, ये भी उसके लिए सही नहीं है। अब the best time frame 1 minute, ठीक है, ये कोई यूज़ नहीं करता इसलिए सब क्रिटिसाइज करते हैं, बट मैं लॉजिक दे रहा हूँ, जस्टिफिकेशन दे रहा हूँ, साइकोलॉजी दे रहा हूँ। अब मैं क्या करता हूँ, 1 मिनट को सेम बॉक्स में डाल देता हूँ, ठीक है, सेम बॉक्स में 1 मिनट को डाल देता हूँ। अब इसी इसको रीसेट कर देता हूँ, ठीक है, रीसेट कर देता हूँ। अब यहाँ पर देखो काइंड ऑफ ट्रेड का ड्यूरेशन क्या आ रहा है, ट्वेल्व फोर्टी फाइव या थर्टीन से लेकर फोर्टीन, एक घंटा। अब थोड़ा कभी जूम आउट कर लो, या ये साइडवेज मार्केट है बट इसको साइडवेज में फंसा है ना अपन, साइडवेज में फंसा है, बट इसको काइंड ऑफ हम वैसे ट्रेड्स प्लान करते हैं जब मार्केट थोड़ा काइंड ऑफ ट्रेंडिंग हो जाता है। तो यूजुअली अब सारे ट्रेंड्स को हम देखते हैं कितनी देर में इस बॉक्स में बैठते हैं सारे ट्रेंड्स। यहाँ पर देखो मार्केट खुला 11 बजे तक, 9:15 को खुला 11 बजे तक, सो 9:15 टू 10:15, 10:15, 2 घंटे बैठ रहे इस बॉक्स में, ठीक है। ट्रेंड 2 घंटे के अंदर यूजुअली 6 घंटे का मार्केट होता है और एक सेशन ट्रेंडिंग होता है। अगर मैं एक ट्रेड 2 बजे लेता हूँ 3:30 तक वो मुझे एक ट्रेंड मिलता है। अगर मैं एक ट्रेड 9:15 को लेता हूँ 11 बजे तक मुझे एक ट्रेंड मिलता है। तो कोई भी इंट्राडे में जो ट्रेंड होता है वो 1 घंटे से 2 घंटे के बीच में मैक्स 1 से 2 घंटे रैली करता है, उसके बाद साइडवेज होता है, रैली करता है, कंसोलिडेट करता है, फिर रैली करता है। अगर उसको 2 ट्रेंड करने दिन के, मॉर्निंग सेशन का ट्रेंड, इवनिंग सेशन का ट्रेंड, बीच में साइडवेज। अब मैं अलग अलग कोई भी देखो, इस इसकी जो लिमिट है इस 1 मिनट की, वो 2 घंटे की इसी बॉक्स में, ये देखो जैसे ही यहाँ पे मैंने ये 9:30 को ऑर्डर प्लेस किया, बाय किया, और अब यहाँ पे हम स्टॉप लॉस की बात करते हैं, ठीक है। अपने एनालिसिस किया, चार्ट रीसेट पे ही है, रीसेट पे मैं कुछ हिला रहा नहीं, बस लेफ्ट राइट कर रहा हूँ। अब देखो यहाँ पर पूरा ट्रेंड मुझे मिला, मैं इसको थोड़ा ऐसे करता हूँ ताकि एडजस्ट हो, मतलब आपको समझे कि मार्केट जैसे ही इस बॉक्स में आया, ठीक है, जैसे ही इस बॉक्स में कितना देर ट्रेंड किया, 2 घंटे ट्रेंड किया, 120 बार से, यानी 1 मिनट का एक बार 2 घंटे ट्रेंड किया, उसके बाद पूरा साइडवेज, पूरा साइडवेज, पूरा मेरा पैसा यहाँ पे वेस्ट होता। यानी इन शॉर्ट इस ट्रेंड ने सिर्फ 2 घंटे के बीच ही अपना मूवमेंट दिया। अब नाउ जस्ट इमेजिन मैंने यहाँ पे ट्रेड एंट्री ली, कोई भी you know 15 मिनट की लेवल लगाई सपोर्ट, 1 मिनट पे थोड़ा एनालाइज किया, अब मुझे क्या क्या बेनिफिट मिल रहा है। स्टॉप लॉस सबसे छोटा, ठीक है, फिर टारगेट जो मैक्स टारगेट मुझे एक मूव में मिल सकता है वो 200 पॉइंट का, 1% का टारगेट। अब इसके पर्क्स बताता हूँ। यहाँ पे आपको थीटा डीके ज़ीरो मिले, ज़ीरो तो नहीं, थीटा डी के बहुत कम मिलेगा। आपके टारगेट्स क्विक हिट होंगे। क्विक मतलब स्कैल्पिंग हुई क्या? नहीं, एक दो घंटे, दो घंटे का टाइम फ्रेम दो घंटे का इस बॉक्स में बैठता है तो दो घंटे तक आप वो ट्रेड होल्ड कर सकते हो। अब दो घंटा कोई स्कैल्पर होल्ड नहीं करता। स्कैल्पर का डेफिनेशन वो है जो ट्रेड को अपने एक से दो मिनट के अंदर ख़त्म करता है। आज तक एक स्ट्रीम बता दो जिसमें हमने दो मिनट के अंदर कोई टारगेट हिट किया हो गया, दो मिनट के हिसाब से हमने टारगेट रखे हुए। हमारा टारगेट का प्लान हमेशा बड़ा होता है एंड तब जाके हमें मे बी मार्केट का इतना स्ट्रेंथ नहीं होता तो तब जाके छोटा प्रॉफिट लेकर निकलना पड़ता है। सो अगेन क्विक टारगेट्स, ठीक है, थीटा डी के नहीं मिल रहा तो ऑप्शन बायर को ये paradise है ऑप्शन बायर के लिए। ऑप्शन बायर को क्या चाहिए? कम टाइम में बड़े targets, quick moves, big moves और लॉसेस छोटे, तभी तो जाके आपका अकाउंट ग्रो होने वाला है। अगर अकाउंट ग्रो करना है तो ये सारे जो जस्टिफिकेशंस मैं दे रहा हूँ, जल्दी से मूव आना, थीटा डीके ना होना, स्टॉप लॉस छोटा लगना, रिस्क रिवॉर्ड बेस्ट लगना, यही तो ऑप्शन बायर को चाहिए अपना अकाउंट बढ़ाने के लिए। नो डाउट मैं ऑप्शन सेलर को रिकमेंड नहीं करूँगा one minute. Me as option seller मैं वन मिनट बस बोलते कि छोटे मतलब टारगेट, मुझे लगता है कि बहुत अच्छी एंट्री मिल रही है और टारगेट्स बहुत बड़े तभी लेता हूँ। लेकिन मोस्टली ऑप्शन सेलर जो होता है वो डायरेक्शनल ट्रेड बड़े टाइम फ्रेम पे करता है, क्योंकि उसको समय का पैसा है, उसको ज़्यादा समय चाहिए। लेकिन ऑप्शन बायर के पास समय का पैसा नहीं है, समय का नुकसान है। ऑप्शन बायर के पास टाइम नहीं है, उसको जल्दी निकलना पड़ता है मार्केट से, क्योंकि ज़्यादा देर रुकेगा थीटा डिके तो हो जाएगा। सो, आप देख लो जिन्होंने जिन्होंने वन मिनट अडेप्ट किया है उनको कितना छोटे स्टॉप लॉस पे बड़े टारगेट्स, बेस्ट रिस्क रिवॉर्ड और मार्केट में अकाउंट ग्रो होता हुआ दिख रहा है, ठीक है। फ्यूचर्स वाले बाकी जो भी है अपनी अपनी स्ट्रैटेजी लगा सकते हो। ऑप्शन सेलिंग भी, इस पर भी मैंने ट्रेड किया, बहुत अच्छे टारगेट्स मिलते हैं। बेस्ट पार्ट है वन मिनट का स्मॉल स्टॉप लॉस, गलत होते हो छोटा गलत होते हो। और पूरे यूट्यूब पे वन मिनट कोई यूज़ नहीं करता, बहुत रेयर है छोट थोड़े लोग जो वन मिनट यूज़ करते हैं और उनके भी आप प्रॉफिट्स देखो करोड़ों में। तो ऐसा नहीं होता कि टाइम फ्रेम में पैसा नहीं बनता, बट ये है कि आपका व्यू कितना है, आपकी स्टाइल क्या है ट्रेडिंग की, आप किस बेसिस पर ट्रेड कर रहे हो। अब वन मिनट में ऐसा है क्या कि प्राइस एक्शन वर्क नहीं करता? ये जो कैंडल है इस डिब्बे में, ठीक है, ये जो डब्बे में कैंडल बना रहा हूँ, ये डब्बे की कैंडल आप किसी भी चार्ट में जाओ, किसी भी जाओ, प्राइस एक्शन वही रहने वाला है, ठीक है। यूएस थर्टी में जाओ, ठीक है, यूएस थर्टी में जाओ, प्राइस एक्शन कैंडल्स वही होने वाला है। एसपीएक्स में जाओ, कैंडल्स वही रहने वाले, ठीक है। विक्स वगैरह बनेंगे, लेकिन एक्सपीरियंस नहीं है आपको तो हमेशा लॉस करोगे कहीं भी। लेकिन आप देखो कितने अच्छे से मूव मिलेंगे इसमें, देखो कम टाइम में one sided back to back twenty minutes straight fall, तो ये बेनिफिट होता है। और प्राइस एक्शन की बात है कि वन मिनट में देखो पैटर्न्स तो हर जगह पंद्रह मिनट पे करो या डेली पे करो या वीकली पे करो, पैटर्न्स कभी भी फेल हो सकते कभी स्टॉप, लेकिन अगर बेसिक रूल पे स्टिक रहोगे कि ये रेजिस्टेंस है, ठीक है, यहाँ से मार्केट ने head and shoulder kind of बनाया, स्ट्रेट फॉल दिया, यहाँ पे सेलिंग वीक होगी, प्राइस एक्शन बेसिकली सारे टाइम फ्रेम पे वर्क करता है। और आपको आइडिया भी नहीं, अभी तो चार्टिंग्स कंपनीज निकल रहे हैं जो पर सेकेंड चार्ट अपडेट करते हैं और बड़े बड़े ट्रेडर्स अडेप्ट कर रहे हैं उसे कि हर सेकेंड मार्केट में क्या हो रहा है, बायर्स सेलर्स कैसे आ रहे हैं, कैसे वर्क कर रहे हैं। तो मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि देखो मार्केट में ट्रेडिंग में कोई होली ग्रेल रूल नहीं है, कोई ये चीज़ आज तक किसी ने प्रूव नहीं किया कि बस यही चीज़ काम करती है। मार्केट में सब कुछ काम करता है, इट्स अप टू यू आप किसमें कंफर्टेबल हो। मुझे वन मिनट में कंफर्टेबल हूँ क्योंकि मुझे छोटा स्टॉप लॉस लग रहा है, थीटा डीके नहीं लग रहा है, टारगेट जल्दी मिलते हैं, टाइम पास नहीं होता। अब अब बिगिनर क्या करेगा, ओवर ट्रेड कर देगा, ये कर देगा, वो तो करना ही है उसको, कोई भी टाइम फ्रेम में जाओ गलतियां करेगा ही। लेकिन अगर आप एक्सपीरियंस हो जाते हो, टाइम देते हो, खुद को समझते हो, वन मिनट आपके लिए paradise बन सकता है। Thank you so much for watching. Video में लाइक करना, कमेंट करके बताना आपको कैसे लगी। See you tomorrow.